नमस्कार, livelagatar में स्वागत है आपका। मैं हूं विनीत उपाध्याय। झारखंड हाईकोर्ट में आज कई महत्वपूर्ण मामलों की सुनवाई हुई, जिसमें तीन मामले काफ़ी महत्वपूर्ण रहे। पहला मामला था झारखंड हाईकोर्ट में जिस मामले में सुनवाई हुई वो था ब्लैक फंगस पीड़िता के मामले में, जिस मामले में झारखंड हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया था। उस याचिका को जनहित याचिका में तब्दील करते हुए आज झारखंड हाईकोर्ट की डबल बेंच में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद ने रिम्स के निदेशक को भी तलब किया इस सुनवाई में और उनसे पूछा कि उस महिला की मृत्यु की जानकारी उन्हें मिल रही है, उस महिला की मृत्यु आखिर कैसे हुई, जिस पर रिम्स निदेशक ने बताया कि उस महिला की सर्जरी की गई थी, लेकिन सर्जरी के कुछ दिनों बाद ही उस महिला की, जो कि ब्लैक फंगस की रोगी थी, उसकी मृत्यु हो गई, जिस पर झारखंड हाईकोर्ट ने काफ़ी नाराज़गी जाहिर करते हुए कहा कि कोरोना काल में झारखंड, पूरे झारखंड में जो डॉक्टरों की टीम है उन्होंने काफ़ी बेहतर काम किया, लेकिन इस घटना को देखकर ऐसा लगता है कि इलाज में लापरवाही बरती गई है और जो अस्पताल हैं वो अब लोगों का पैसा खींचने के लिए और पैसों की उगाही तक ही सीमित रह गए हैं। इसके बाद दूसरे महत्वपूर्ण मामले में भी झारखंड हाईकोर्ट की डबल बेंच में ही सुनवाई हुई, जिसकी अध्यक्षता चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद कर रहे थे। यह मामला कंटेम्प्ट से जुड़ा हुआ था, जिसमें झारखंड हाईकोर्ट ने सदर अस्पताल के निर्माण में हो रही देरी पर कंटेम्प्ट के मामले में सुनवाई की और सुनवाई के दौरान कोर्ट ने ओरल ऑब्जर्वेशन में यहाँ तक कहा कि ऐसा नहीं लगता है कि सरकार सदर अस्पताल को बनने देना चाह रही है। राज्य सरकार की लगातार जो इस तरह से भवन निर्माण विभाग के सचिव भी वहां पर उपस्थित हुए थे। उसके बाद कोर्ट ने कहा कि कोर्ट यह चाहता है कि सदर अस्पताल का निर्माण पूरा हो जाए, क्योंकि तीसरा तीसरी लहर भी आने वाली है, लेकिन सरकार किसी ना किसी तरह से सदर अस्पताल के निर्माण में और इसका कार्य पूरा होने में अड़ंगा लगा रही है। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में एक काफ़ी महत्वपूर्ण मामले की सुनवाई हुई। यह मामला रिट से जुड़ा हुआ था, जिसमें असजद अली के द्वारा एक याचिका दायर की गई थी झारखंड हाईकोर्ट में और उसमें अदालत को बताया गया था कि वो एनआईए के एक मामले में गवाह की भूमिका निभा रहे हैं। उसके बावजूद एनआईए के अधिकारियों द्वारा उन्हें गवाही के दौरान उनके संग मारपीट की गई है, जिस पर कोर्ट ने आदेश पारित करते हुए लातेहार के डीएलएसए सेक्रेटरी को यह निर्देश दिया है कि असजद अली का मेडिकल रिपोर्ट कराया जाए और चार सप्ताह में एनआईए से भी कोर्ट ने जवाब मांगा है। अब इस मामले में चार सप्ताह बाद की तिथि निर्धारित की गई है। उस दिन ही अब असजद अली से जुड़े मामले में झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई होगी।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।